Hello everyone, good morning and जय हिंद। मैं विवेक आप सभी का स्वागत करता हूं exampur defence warrior YouTube channel पे। कैसे आप सब लोग? बढ़िया। तो एक क्वेरी बार बार आ रही थी कि IMPORTANT DOCUMENTS क्या हो सकते हैं एयरफोर्स के एग्जामिनेशन को लेके। तो मैं इस वीडियो के अंदर पूरा डॉक्यूमेंट की बात करूंगा, होल प्रोसेस में क्या क्या लगेगा। सबसे पहले फेज वन कवर करेंगे हम लोग, यानी स्टेज वन जो रिटन है उस वक्त क्या क्या हमें लेके जाना, फिर फेज टू यानी जहां पे पी एफ टी, मेडिकल, जी डी वगैरह होता है उसके लिए, और फिर थर्ड की भी बात करेंगे जहां पे आपकी ट्रेनिंग होती है वहां पे क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है। ओके, तो ये डॉक्यूमेंट्स पे हम लोग बात करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बेसिक से। सबसे पहले आपसे लोग वीडियो को लाइक कर दोगे, बहुत मेहनत लगता है, टाइम लगता है चीज़ों को अरेंज करने में, सही इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने में, तो वो मेहनत होता है, उसको अगर आप लाइक कर दोगे तो मेहनत का फल मिल जाएगा। ओके, चलिए बात करते हैं पहले सबसे पहले फेज वन को लेके, यानी कि रिटन, जिसका एग्जाम आपको अठारह अक्टूबर को है। तो फेज वन को लेके बात करेंगे तो एडमिट कार्ड आपको लेके जाना सबसे पहले कलर्ड फॉर्म में, जो कि अभी नहीं आया। एडमिट कार्ड आपका मान के चलेगा तेरह चौदह तक आ सकता है। ओके, उसके पहले भी आ सकता है, बट हाँ एक हफ्ते के अंदर ही आता, उससे बहुत पहले उम्मीद नहीं करेंगे। तो तेरह चौदह तारीख तक मान के चलेगा आपका एडमिट कार्ड आता है, कलर्ड फॉर्म में ही लेके जाना है, याद रखिए। दूसरा आपको आधार कार्ड लेके जाना है, ओके, सबके पास है। तीसरा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म अगर नीचे रहेगा तो वो आपके पास ऑप्शनल है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं तीसरा चौथा डॉक्यूमेंट कौन सा लेके जाना है। टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट वगैरह ले जाना, जी नहीं और हाँ भी। ऐसा क्यों बोला, सुनिएगा पूरी बात। मान लीजिए आपने फॉर्म भरा और आपके स्पेलिंग में कोई एरर रह गया, आपके नाम में, आपके पिताजी के नाम पे, कहीं पे भी, और आपके आधार कार्ड में सही स्पेलिंग है, या कह दो दोनों का स्पेलिंग मैच नहीं कर रहा है, तो उस केस में क्या होता है, तीसरा डॉक्यूमेंट भी आपको साथ रखना होगा जो वेरीफाई करेगा कि भैया इनका असली नाम ये है, ये फॉर्म में गलती हो गई है। ओके, बात समझ में आई। यानी तीसरा डॉक्यूमेंट जो कि टेंथ ट्वेल्थ का ओरिजिनल मार्कशीट हो सकता है, या फिर आपका वोटर आईडी और ड्राइविंग लाइसेंस भी हो सकता है। तो इन चारों में से एक दो और डॉक्यूमेंट रखना पड़ जा सकता है आपको, यदि आपके एडमिट कार्ड में और आपके आधार कार्ड में कोई मिसमैच मिलता है इंफॉर्मेशन तो, अदरवाइज आप बिल्कुल इन्हीं दोनों डॉक्यूमेंट के साथ एग्जाम सेंटर पे जा सकते हो। ओके, मिसमैच जैसे आपका डेट ऑफ बर्थ हो गया, अगर एलिजिबिलिटी के अंदर है तो एक्सेप्ट हो जाता, कोई बात नहीं, टेंथ के मार्कशीट के साथ। मान लीजिए आपका और आपके पिताजी का नाम मिसमैच हो गया, एक्सचेंज हो गया, मतलब आपकी जगह पिताजी का नाम हो गया, पिताजी की जगह आपका नाम हो गया, तो उस केस में भी एक्सेप्ट कर लेते हैं यदि आप डी एल या वोटर आईडी हो या फिर टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट हो, तो इससे भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। कई कई सेंटर पर रिजेक्ट ही कर देते हैं, ये कई बार सेंटर टू सेंटर भी वेरी करता है। ओके, तो ओवरऑल हमें क्या लेके जाना है, सिर्फ ये दो मेजर डॉक्यूमेंट, एडमिट कार्ड वो भी कलर्ड फॉर्म में, और आधार कार्ड, ये हमें लेके जाना है। ये ऑप्शन रहेगा, वो अगर एडमिट कार्ड आएगा नीचे सेल्फ डिक्लेरेशन रहेगा तो उसको लगा देंगे, नहीं तो नहीं लगाएंगे, ये एडमिट कार्ड में लगा रहता है। ओके, बाकी टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट आपको एक्स्ट्रा नहीं ले जानी, कोई इंफॉर्मेशन गलत है तभी लेके जाना, और कोई भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है, ठीक है।
बहुत बेसिक है, आराम से चिल मार के जाना है। ये हमारा रिटर्न का हो गया, इसके डाउट नहीं होना चाहिए। अब साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे कि जब हम रिटर्न देने जाएंगे तो हमें क्या क्या पहन के जाना, हमारा क्या होना चाहिए ड्रेस कोड और क्या क्या रहनी चाहिए स्ट्रेटेजी जाने की, जहां पे रिजेक्ट ना हो पाए। देखिए सबसे पहला चीज जो एयरफोर्स, नेवी या आई सी जी या कोई भी एग्जामिनेशन क्लेम करता है कि आपको ऐसा भी कोई शर्ट या पैंट नहीं पहन के जाना जहां पे बहुत सारी पॉकेट हो या फिर मेटेलिक बटन हो बड़ी बड़ी। यानी सीधा सा कहने का मतलब है कि आपको जीन्स नहीं पहन के जाना। ओके, जीन्स में पॉकेट भी होता है और मेटेलिक बटन वगैरह भी होते हैं, हार्ड होता है। तो सबसे आसान तरीका आप लोअर पहन के जाओगे। क्या पहन के जाओगे? लोअर पहन के जाओगे। ऊपर की बात करेंगे तो आप ऊपर फुल नहीं पहन सकते, फुल स्लीव का टी शर्ट हो या शर्ट नहीं पहन सकते। जैसा मैं पहना हूं ऐसा पहन के जा सकते हो आप, या फिर आप सभी लोग टी शर्ट पहन के जा सकते हो हाफ स्लीव वाला। स्लीवलेस भी नहीं पहन के जाना, ठीक है, हाफ स्लीव मतलब यहीं तक वाला। अच्छा, इसके बाद नीचे जूते की बात करेंगे तो जूता अलाउ नहीं है बेटा, न सॉक्स अलाउ है, यानी जुराफ जिसको मोजा बोलते हैं हम सभी लोग, वो भी अलाउ नहीं है। तो आप सिंपल भाषा में बोल रहे हैं स्लीपर या फिर सैंडल। सैंडल वो भी लड़की के केस में, लड़कों के लिए सैंडल तो है बट ओपन वाला होना चाहिए, जो आजकल का बिल्कुल रेड चीफ वाला कवर्ड करके आता है, एकदम स्टाइलिश वाला रेड कलर वाला, एकदम समझ रहे हो ना, जूते टाइप का लुक देता हुआ, वो सब नहीं अलाउ है। तो आपको स्लीपर यानी चप्पल पहन के जाना, सिंपल भाषा में समझा जाए तो। अब इसके बाद बात करेंगे हाथ में कड़ा वगैरह, तो अगर आप सिख कम्युनिटी से बिलोंग करते, सिख रिलीजन फॉलो करते हो तो ही आप कड़ा पहन के जा सकते हो, अदरवाइज कोई और कड़ा पहन के नहीं जा सकता। अगर रक्षा वगैरह बांधते हो तो आप बांध सकते हो। टर्बन भी सिर्फ सिख कम्युनिटी को ही अलाउ है और किसी को अलाउ नहीं, कोई पगड़ी वगैरह गमछा वगैरह बांध के नहीं जाएगा। लड़कियों के लिए जो भी ऑर्नामेंट्स आप पहनते हो ये सब चीजें, बाली वाली बड़ी बड़ी ये सब चीजें अलाउ नहीं बेटा। अगर पहनना होगा तो एक टफ्स वगैरह छोटा सा आता वो पहन लो, अदरवाइज बिना उसके भी जा सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं। ओके, और लड़कियां खासकर मेहंदी होती ये सब चीजें सिस्टम ना हो। ओके, लड़के भी टैटो वोटो है तो भैया हटवा लो, टैटो वोटो रिजेक्शन के कारण बन जाएंगे आपके। तो ओवरऑल ऐसे ही हमें जाना है। अगर पानी लेके जाते हो तो ट्रांसपेरेंट बोतल में आपको पानी लेके जाना है, यानी कि कलरफुल नहीं होना चाहिए। जैसे बिस्लेरी वगैरह आता है उस पर से पॉलिथीन बाहर का निकाल दोगे, पानी आप ले जा सकते हो। पेन वगैरह पेपर वगैरह आपको वहां पे मिलेगा और कुछ भी आपको नहीं ले जाना। ओके, समझ में आ गई पूरी बात, क्या क्या सीन है। चलिए अब हम बात करते हैं आप सभी को कि फेज टू में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। सर फेज टू की अभी क्यों बात करो, वो बाद में बात करना, नहीं बाबू, फेज टू के डॉक्यूमेंट की भी जरूरत है आपको जानकारी। फेज वन जब आप दे के निकलोगे तो जाहिर सी बात है एंट्री लोगे एडमिट कार्ड से, तो वहां जब एग्जाम सेंटर में एंट्री लोगे तो वहां पे एक साइन होगा और स्टैंप लगेगा कि भैया इन्होंने एग्जाम दिया यहाँ पे आके, ठीक है। अब वो जो एडमिट कार्ड रहेगा ना फेज वन का, उसको फेंकना नहीं है, उस पर झाल मुड़ी नहीं खाना, उस पर बैठ के नाश्ता नहीं करना, उसको क्या करना है, यूज करना फेज टू में। अगर वो आपका खो गया या खराब हो गया, फट गया, तो आप फेज टू में एंट्री तक नहीं मिलेगी आपको, चाहे कितना भी चिल्ला लोगे। बात समझ में आई? तो जो फेज वन का एडमिट कार्ड है ना, उसकी जरूरत होगी फेज टू में भी, तो इसीलिए मैं बता रहा हूं कि उसको फेंकना मत, इसलिए इंपॉर्टेंट है फेज टू का डॉक्यूमेंट। सुनिएगा पूरी बात। तो फेज वन का एडमिट कार्ड आपको चाहिए जो कि साइन रहेगा एग्जाम सेंटर के द्वारा। ये मत सोचना कि आप पी डी एफ फॉर्मेट में डाउनलोड किए वही लेते जाओगे, नहीं।
ओरिजिनल जो आप एग्जाम सेंटर में ले गए तो वही चाहिए, क्योंकि इस पर साइन वगैरह होता है। ओके, सेकेंड आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म, जब आप फॉर्म भरे थे तो उसका प्रिंट आउट निकाल ही होगे या पी डी एफ फॉर्म में आपके पास होगा ना, एप्लीकेशन नंबर वगैरह कहां से देखोगे, कैसे चेक करोगे बताओ। तो उस केस में आपने जो भी पी डी एफ फॉर्म में रखा है या प्रिंट आउट रखा है उसको भी लेके जाना। एप्लीकेशन फॉर्म भर रहा हूं मतलब फॉर्म भरते वक्त जहां पे पेमेंट वगैरह आपका लिखा रहता है, इतना आपने पेमेंट कर दिया है ना, क्या क्या चीज आपने भरा है, उसकी बात कर रहा हूं। तीसरा फेज टू का एडमिट कार्ड, जब फेज वन का रिजल्ट आ जाएगा तो उसके बाद फेज टू का एडमिट कार्ड आता है, तो वो तब की बात है, ये आएगा तभी हम डाउनलोड कर लेंगे। टेंथ ट्वेल्थ का ओरिजिनल मार्कशीट अब आपको लेके जाना है, या फिर कह दीजिए आपका पासिंग सर्टिफिकेट। पासिंग सर्टिफिकेट को हिंदी में बोलते हैं सनद, तो सनद या फिर मार्कशीट आपको लेके जाना, दोनों है तो दोनों लेके जाना। ओके, और साथ ही साथ उसका कम से कम तीन से चार black and white photo copy भी होना चाहिए, क्योंकि दो तीन जगह लगता है वो। ओके, इसके बाद आपको आधार कार्ड मैंडेटरी, मतलब बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। आधार कार्ड के साथ साथ आपको पैन कार्ड भी बहुत जरूरी है फेज टू में। फेज टू में पैन कार्ड बहुत जरूरी है। अब ये मत कहना कि पैन कार्ड हम अठारह साल से छोटे हैं ये वो, तो उसके लिए कंसेंट फॉर्म रहेगा, आप चिंता ना करिए, माइनर पैन कार्ड बनवा सकते हो, ठीक है। माइनर का पैन कार्ड बनता है अठारह साल से कम, और उसके साथ साथ कंसेंट फॉर्म लग जाएगा, वो प्रॉपर कंप्लीट हो जाएगा। कंसेंट फॉर्म उन्हीं के लिए होता है जिनकी उम्र अठारह साल से कम होती है, जिनकी उम्र अठारह साल से ज्यादा उनके लिए कंसेंट फॉर्म की कोई जरूरत नहीं। ओके, इसके अंदर पेरेंट्स की साइन होती है और कुछ भी नहीं। इसकी बात करेंगे ten colour passport size photo. अब ये भी इंपॉर्टेंट फेज वन से रिलेशन है। आपने जो फॉर्म भरा था फोटो लगाया था, अब वही सेम फोटो आपको लगेगा फाइनल वाले में। अब वो फोटो सर खत्म हो गया, नहीं है, दस बहाने होंगे आपके पास। आप फॉर्म भरे थे तो ऑनलाइन होगा ना, कहीं ना कहीं सेव किए हो गया फोटो, उसी का निकलवा लो प्रिंट आउट। अगर मान लो नहीं निकलवा रहे हो तो उसी पोज में अभी फोटो खींच लो, सेम टू सेम वही लगवा दो, वैसा ही कह दो, वैसा ही बना दो, वो बना देते हैं। आजकल तो इतनी टेक्नोलॉजी आ गई है, तो आप सभी को वही फोटो लगेगा जो आप फॉर्म भरते हो। तो फोटो आप अरेंज कर लो, वो अभी से करना पड़ेगा आपको, बाद में वो भी नहीं मिलेगा। थोड़ा सा पता चला चेंज आ गया शरीर में, बदल गया। ओके, ट्वेल्थ एडमिट कार्ड ये ऑप्शन है, ये जरूरी नहीं, ठीक है, ये जरूरी नहीं। आप ऑफिशियल डाटा देखोगे तो उसमें ये मेंशन किया, बट ये जरूरी नहीं है, ठीक है। ट्वेल्थ एडमिट कार्ड जरूरी नहीं है। और नो रिस्क सर्टिफिकेट, यानी जब फेज टू का एडमिट कार्ड आता है तो वहां नीचे लगा रहता है, जिसको आप बोल सकते हो सेल्फ डिक्लेरेशन टाइप का होता है कि मैं अपनी मर्जी से एयरफोर्स में जा रहा हूँ, मेरे ऊपर कोई जबरदस्ती नहीं है ना, ये सारी चीजें इसके अंदर होती हैं। तो ये आपको फेज टू के एडमिट कार्ड के साथ ही आ जाता है। तो ये रहा टोटल डॉक्यूमेंट। तो अभी फिलहाल हमें क्या ध्यान रखना, फेज वन में हमें आधार कार्ड लेके जाना है बेटा और एडमिट कार्ड। अगर आधार कार्ड में और एडमिट कार्ड में कोई मिसमैच है तो तीसरा डॉक्यूमेंट भी एक दो आपको ले जाना पड़ेगा ओरिजिनल फिलहाल के लिए। अब ख्याल क्या रखना है कि फेज वन का एडमिट कार्ड आपका ना खोए, आपका एप्लीकेशन फॉर्म आपके पास हो, आपका फोटो सेम टू सेम वो वाला मिले दस जो आपने फॉर्म भरते वक्त किया था। तो ये तीन बातों का हमको ख्याल रखना है फेज टू के लिए, अदरवाइज हम रिजेक्ट हो जाएंगे। अब कुछ कॉमन डाउट आता है, जैसे कुछ बच्चे फोटो खिंचवाएं वो क्लीन सेव में, अभी उनकी दाढ़ी मुछ हो गई, तो बेटा क्लीन सेव कर लो, सीधी सी बात बोले, ठीक है, स्टाइल नहीं मारना अपने को।
जैसा है वैसे ही जाना। मूछ वगैरह बड़ी बड़ी नहीं रहनी चाहिए, मेरे जैसे बाल वगैरह करके जाओगे मार के भगा देंगे, कोई मतलब है नहीं ना। तो ये सब बाद में किया जाता है, अभी नहीं किया जाता है। तो आप सभी लोग बिल्कुल फ्रेश स्टूडेंट की तरह जाना, एकदम न्यू स्टूडेंट की तरह। ऐसा ना लगे कि बिल्कुल तजुर्बेदार हो एकदम, जैसे लोग तैयारी करते दस साल से तैयारी करें फिर एकदम हर चीज़ पता है ना, वैसा नहीं। बिल्कुल फ्रेश स्टूडेंट, मतलब सेव वगैरह करके ऐसा लगे कि हाँ पहली बार आए हो और एकदम आखिरी बार ही सिलेक्शन लेकर जाओगे, समझ रहे हो। थोड़ा एक्टिव दिखना चाहिए और कुछ भी नहीं। तो मेरे हिसाब से इवेंट आपको हेल्पफुल लगा होगा, वीडियो काफी काम की लगी होगी। अगर काम की लगी तो कमेंट करके भी बताएंगे आप सब लोगों के। अब इसके साथ साथ बता दें कि अगर आप सभी लोग एयरफोर्स की तैयारी करना चाह रहे हो हमारे साथ जुड़ के, वो भी ऑफलाइन ऑफलाइन, तो आप सभी के लिए प्रयागराज में हम लोग ऑफलाइन क्लासेस चला रहे हैं। मैं खुद प्रयागराज से ही पढ़ा रहा हूँ। तो प्रयागराज में आप लोगों के लिए एन डी ए हो, air force हो, नेवी, आई सी जी, एस एस बी के लिए सिर्फ हो, तो आप सभी लोग प्रॉपर तरीके से आ सकते हो, ऑफलाइन बैचेस से हमारे जुड़ सकते हो। बैच से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो इस नंबर पे कॉल कर सकते हो आप, ठीक है। फेज वन का आपका रिटर्न जाएगा, फिर फेज टू की तैयारी हम लोग करवाएंगे, ओके। अब फेज वन के क्लासेस को लेकर बात करूं तो क्लासेस क्लासेस सिर्फ नहीं, ज्यादा ज्यादा कोशिश करो सेल्फ स्टडी पे फोकस करो। क्लासेस बहुत ज्यादा बेनिफिट नहीं देती देती बहुत ज्यादा नहीं देती जितना लोग सोचते हैं। आपकी इंग्लिश की मैराथन कल बारह घंटे की थी, ग्रामर खत्म। एक मैथ और फिजिक्स की मैराथन आएगी जिसके अंदर पूरा मैथ फिजिक्स खत्म, कम से कम नब्बे परसेंट सिलेबस कवर करने वाले पोर्शन। तो ये क्लासेस हमारी चलती रहेंगी। तो उम्मीद करते हैं आपको इन्फॉर्मेशन काम का लगा होगा। ऑफलाइन बैचेस के रिगार्डिंग कोई भी आपको इंक्वायरी चाहिए तो इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। प्रयागराज में टैगोर टाउन में अपना ऑफिस है, वहीं पे हमारी क्लासेस चलेंगे, ओके। तो उम्मीद करते हैं आपको इन्फॉर्मेशन बढ़िया लगा होगा। आप लोग सभी लोग अपना ख्याल रखेंगे, अपने घर वालों का ख्याल रखेंगे, हंसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत, thank you.